कि नमस्कार दोस्तों मैं सुमित रैडार आज आपका आपके अपने चैनल रैडार डेली अपडेट में स्वागत करता हूं तो कल के टोपिक यूनिट डिजिट को हमने कंप्लेट कर लिया है से रिलेटिड जितने वी क्यूशन बनते हैं आपके वह आप अपना सोल करो ठीक है और जो नया टोपिक है आज का वो हम आज करवाने वाले हैं और टोपिक का नाम है गुनन खंड ठीक है टोपिक का नाम क्या है गुनन खंड फैक्टर ठीक टोपिक का नाम क्या है गुनन खंड टोपिक का नाम है अपना ठीक है गुणनखन इस पिलिंग में कोई गडबड होता है देख लिए वाई ठीक है अब देखो दो सब्द होते तो गुणक होता है ठीक है गुणक क्या होता है यह होते पाड़े जैसे कि गुणक होता है जैसे कि जैसे कि 6 12 12 24 34 36 ऐसे ऐसे यह होता है मतलब गुणक ठीक है और हमारे पास है गुणन खंड गुणन खंड ठीक है फेक्टर यह कैसे होता है मालो 6 है आपने पास थे होते हैं इसके तुकड़े होते हैं गुणक होता है इसका हुती है है Úसकि तो ऐसे हमारे दोग को तो यह हैं क्या होगा एक और रुदूels square fish तो हमारा जो पहला ही जो पॉइंट है वो आएगा नम फाइंड दी नंबर ओफ एक्टर मतलब गुनन खंडों की संख्या ग्यात कीजिए यह हमारा टोपिक शुरू होता है ठीक है फाइंड दी नंबर ओफ एक्टर गुनन खंडों की संख्या ठीक है संख्या संख्या ग्यात 12 है हमारे पास ठीक है तो इसके गुणनखंड क्या क्या होंगे इसके गुणनखंड होगी 1 2 3 4 6 और 12 ठीक है यह होंगे इसके अलाव कोई होता हो तो बताओ आप ठीक है यह है यह इसको बोलते हैं सरव गुणनखंड है इसको साथ सरव गुणनखंड ही बोलते हैं इसको सरव मान गुणनखंड बोलते हैं और यह सेम डिजिट होगी ठीक है यह हमारे गुणनखंड कितने होगे गिन के देखो एक, दो, तीन, चिर, पान, छे, तो हमारे गुणनखंड कितने होगे सिक्स गुणनखंड होगे चे गुणनखंड ओगे ठीक है तो एसे ही हमें सोर्टकर तरीके से निकालना कैसे है देखो इसको निकालने के लिए हमें करना क्या पड़ेगा इसको निकालने के लिए मैं वो बता देता हूँ आपको क्या नाम है टिक जो है इसका main method तो बता ही दिया आपको अप्रोच जो लगानी है किसनों में वो बताता हूँ इस संख्या के या किसी भी संख्या के पुछा जाए तो उसको अभज संख्या में तोड़ो ठीक है जैसे की X की पावर है आपने पास X ठीक है Y और Z ठीक है X Y Z हमारे पास कोई डीजिट है ठीक है मतलब इसके प्राइम फैक्टर तूट के आते हैं और इसकी जो पावर है वो निकल के आते पी Q R ठीक है याद रहे X Y और Z प्राइम नंबर होने चीए अब अब हजय संख्या है ठीक है प्राइम नंबर होने चीए तो क्या करना हमें जो नंबर ओफ फैक्टर निकालने के लिए पी है पी पलस वन करना है फिर से मतलब इसको मल्टिपलाई करना है क्यों प्लस वन करना है फिर मल्टिप्लाई करना है और इनको जो मल्टिप्लाई करेंगी वह स्कांसर आए कैसे आएगा देखो आप मैं बताता हूं ठीक है जैसे बारा है बारा का फैक्ट क्या होगा तीन इंटू च्यार और फिर इसको तोड़ेंगे तो तीन इंटू दो की पावर दो ठीक है ऐसे यह प्राइम अभाजय संख्याओं में टोड़ जाएगा यहां दो है दो को एक जोड़ना है यह बना देगा इनों की गुणा करेंगे कितना इगा और हमारे पास यह निकल के कितने आए थे एक दो तीन चार पांच है तो ऐसे हमारे जो नंबर ओफ फैक्टर है वो निकलेंगे ठीक है ऐसे हमारे क्या निकलेंगे नंबर ओफ फैक्टर निकलेंगे ठीक ओड नंबर फैक्टर निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा देखूँ इसमें बता दितों मैं ओड नंबर फैक्टर निकालने के लिए यह तो टोटल नंबर फैक्टर निकलेंगे ठीक है कि एवन यह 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 वाले एवन है दू इसको अटा दो तिक यह यह वाले एवन है इसको अटा दो बड़की बच गया वह बचेंगा है तो को इसको फूल गई्ट से इवन बनेगा तो ओड में कितने बचा है यह तीन है तीन की पावर एक है इसको करेंगे दो ठीक है यह और कुछ बता ही नहीं तो इसका अंसर आएगा तो इसमें और और संख्या कौन सी एक तो एक है और एक तीन है इसके अलावा सारी इवन है तो हमारी ओड फैक्टर कितन के निकल के आ गए दो निकल के आ गए है तो हमाग एक्जामपन लेते हैं यह नोट कर लो यह है अमारा क्युस्टन का को में तरीका ठीक है इससे ही सोल करना आपको कुछ क्युस्टन लेते हम जैसे सो है सो का का फैक्टर करेंगे तो कैसे बनेगा देखू 100 को तोड़ सकते है 25 को 100 होता है 25 इंटू में 4 इसको तोड़ेंगे तो 5 की पावर 2 होती है और 4 की पावर भी मतलब 4 को भी विसम में तोड़ना है आबाज्ये में तो 2 की पावर 2 कर लो हो गया इनको एक एक बढ़ा के लिख दो 3 इनको गुणा करेंगे तो 9 इन दोनों को एक एक बढ़ा के लिखा तो कितना हो गया 9 तो यह 9 हमारे क्या होंगे नमबर ओफ फैक्टर होंगे ठीक है टोटल नमबर ओफ फैक्टर और जदी विसम पूछते तो क्या करते हम यह आटा देते पूरा चैप्टर और इसको ले लेते यह दो है तो तीन नमबर ओफ मतलब ओड आ जाते ओड डबल डी ओड मतलब विसम ठीक है ओड नमबर ओफ फैक्टर कितने हो जाता है तीन और इवन हो जाते सम नमबर ओफ फैक्टर कितने हो जाते तो 6 ठीक है टोटल नो है विशम तीन है तो सम कितने बचेंगे 6 बचेंगे उसम कितने बचेंगे 6 बचेंगे ठीक है और ले लेते हैं क्युस्सन है हमारे पास 306 ठीक है 306 306 के टुकड़े क्या क्या हो सकते हैं इसको ले लो 936 मतलब 9 into यह ठीक है 9 into 40 ले लिया ठीक अब यह तो हो गया तीन की पावर दो यह हो गया मतलब पान पांच 58 होता है तो ऐसे हो गया तो हमें यह कैसे मनगे पांच की पावर 1 और यह इसमें क्या लिख लेका 2 की पावर 3 ठीक है इनको सही तरीक के से लिख लेते 2 की पावर 3 into में 3 की पावर 2 into में 5 की पावर 1 ठीक है बढ़ती करम में लिख लिए हैं तो ना total number of factor कितने होगे तीन है तो यहाँ 4 लिखो ठीक है यहाँ 2 है तो यहाँ 3 लिखो ठीक है यहाँ 1 है तो यहाँ 2 लिखो और इनको करदो multiply चारती यह 12 12 लुझ चोबिस number of total number of factor आएंगे 24 total number of factor आएंगे इस question के 24 total number of factor आएंगे ठीक है करते हैं पहले यह चलो total number of factor निकालने का तरिक्का एक बार फिर से लिख देता हूँ वैसे कहा हमारे पास कोई N कोई संक्या है उसके जो प्राइम फैक्ट निकल के आते हैं X Y और Z ठीक है और कुछ भी हो सकते है इसमें P Q और R इसकी जो है वो पावर है तो टोटल number of factor ठीक है टोटल number of factor P पलस में 1 इंटू में Q पलस में 1 इंटू में R पलस में 1 ठीक है तो यह इसका आंसर होगा याद रखें हमारे पास क्यूस्षन है क्यूस्षन क्या है क्यूस्षन है हमारे पास 420 का विसम गुणन खंड कितना होगा तो हमें क्या करना है कि हमें इसको तोड़ना है कि तो तोड़ेंगे कैसे इसको तोड़ ले लेते हैं 21 मतलब 21 इंटू यह 21 इंटू 20 में तोड़ लेते हैं ठीक है एक की दोड़ेंगे इस ठीक नहीं नहीं यह अच्छा नहीं रहेगा कि एक किसे नहीं तोड़ेंगे इस अच्छा तोड़ेंगे इस अच्छा तोड़ेंगे इसको तोड़ना थाई 42 तो 42 में आएगा एक तो 2 आएगा ठीक है चोड़ेंगे 21 इंटू 20 में तोड़ते हैं ठीक है फिर इसको फिर से तोड़ते हैं साथ इन्टू में 3 इसको तोड़ते हैं 5 इन्टू में 4 ठीक है अब साइट वालो । चैब से ही क्या निकल के आए हमारे फैक्टर निकल के आए ठीक है तो टोटल नंबर फैक्टर पूछते तो क्या करते हम इसको तीन लिखते फिर इंटू में दो इंटू में दो इंटू में दो इंटू में दो हमें पूछा क्या है विसम पूछें तो विसम के लिए सिरफ यह यह लेने हैं में तो इसमें दो इंटु दो इंटु दो तो दुनी चार चार दुनी आठ आठ नंबरों फैक्टरिस के विसम होंगे आठ नंबरों फैक्टरिस के क्या होंगे विसम होंगे इस संख्या के आठ गये शोड़ा हुआ यह हो जाएंगे यह तो आइवन नमबर फैक्ट रहोंगे तो यह संख्यागी ठीक है तो अपनौट कर सकते हो पोस्ट कर के इस वीडियो आज के टोपिक थोड़ा बड़ा है, नमबर ओफ एक्ट पूरा खतम आज ही, मन में तो है मेरे, आज ही खतम करने की बाकी देखते हैं। इसकाे ही तो हमें अब आजे संख्याओं में तोड़ने के लिए क्या करना पड़ेगा? इसको तौड़ेंके तो यह आएगा 2 की सोड़ा, इंटू 3 की पावर छोड़ा इंटू पाँच की पावर 6, देखो 30 नी 6, 6, 5, 30 हो गया ना इसका क्या करेंगे, यह लिए दो की पावर 4 और अठार चोक 32, तो 2 की पावर 62 हो गए ठीक है इंटू में यह क्या है यह है पाँच इंटू में 4 ठीक है तो 5 की पावर तो आएगी 21 ठीक और यह 4 है च्य को भी दो की पावर दो लखेंगे तो एक की दो की पावर क्या आएगी भी आड़िस ठीक है कि हो गया सिस्टम समझने अब इनको लिख लेते हैं एक दम साथ में लिख लेते हैं तो क्या-क्या बनता है वो बताता हूं कि दो धो की पावर शोड़ा यह बहतर यह और 42 हैं ठीक है जएक चाहर दस दस तो 130 फिक एक 130 इन टू में तीन कितनी बार है तीन है सिरफ सोला बार ही तीन की पावर शोड़ा इन टू में पांच है यहां शोड़ा है और वहा पर क्या है 21 है इसके विसम गुणनखंड बताना है तो हमें क्या करना है हमें सिरफ इन पे द्यान देना है इन पे द्यान देने के लिए 17 इंटू में 38 यह इसके विसम गुणनखंड होंगे यह इसके क्या कर लो और आंसौर हमारे persistence कि आनश्व आजाएगा कि कि यह जबरतस्थ हो इसमें समझाएंगे कुछ नहान कि देखो हमारे पास है फैक्टर कितने गां 308 का 308 को क्या लेगा नोट चार ठीक है नोट चार ठीक है तीन की पावर तीन दो कि पावर एक दो की पावर ती ठीक है तो सारी बात लेके चालेंगे अराम अराम से सबसे पहले हमारे फैंड दी नंबर फैक्टर ठीक है वही बात टोटल नंबर फैक्टर कितने होंगे ठीक है टी एफ टोटल नंबर फैक्टर कितने होंगे यहां से लिखो तीन है तो चार लिख दो यहां पर क्योंकि एक फाल तुकर के लिखना है ठीक है यहां दो है तो तीन इवन नमबरों फैक्टर कितने होंगे वह बताओं तो हमें हर बार क्या करना पड़ता था कि इसको हटा के और निकालते थे और को इसमें से डिवाइड करके इवन निकालते थे अब की बार मैं क्या कर रहा हूं मैं सिद्धा ही आपको इवन निकाल कर दे रहा हूं देखों बात बताओं मुझे कोई भी हमारे पास संक्या है दो से मल्टिप्लाई है यदि एक्स तो वो इवन होगे या नहीं होगे ना तो ऐसी कोई भी संक्या हो जिसके साथ टू मल्टिप्लाई होता है वो इवन कहलाती है तो हमें क्या क न हम यह सब्सक्राइब तो most you Trung!!! सब्सक्राइन से टाकी कि पावर पांच के पावर लेता है यह ब्लोड मतर्य करोग्ट लिए छाल गिकश्माव Vikt principle गाげए कि पांप निज Kathy को उनIST व्हिंद एक थीडिया है वह निकाल कर देखने में दो है तो 3 लिक्षू इंटू में एक है तो 2 लिक्षू तिन त्या नो नो दूरी 18 और निकालो ओ डबल डी और निकालने का क्या था और निकालने का यह कर सकते हैं अच्छा टॉटल 24 है इसमें से 18 गाटा दो 6 बज़ जाएंगे या इसको खटा दो ये ये और ये लेने तो दो है तो तीन लिख रो या पर एक है तो दो लिखूं कितना अच्छ है आप देखो चैको चाज़ाएं सीद्गार को चलूंहगा िशते लिख लगार है ठीक है आप इतने इसको ही देखों ठीक है एक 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 बात और एड़ कर देता हूं इसी में मिटाड़ना क्यों है ठीक यह दो कॉमन लिया तो सम बन गया माल लो किसी क्युस्टन में आ जाए कि ऐसे कितने मल्टिपल है ऐसे कितने फैक्ट रहे हैं जो 20 के मल्टिपल हैं वह दो के मल्टिपल कितने थी 18 विसम पूछे तो 6 ठीक है बहिए 18 दो के मल्टिपल ही तो है Sum क्या होता है Sum वो होता है जो 2 का Multiple हो यह 2 उसमें include हो वो Sum कहलाता है तो मतलब 2 का multiple हो गई कुछ ना तो यह 2 का Multiple है ऐसे ही कोई कुछ्षन आजाए जिसमें यह पूछ ले कि हमारे कुछ्षन में यह आजाए कि 366 में ऐसे कितने Factor है जो 20 के Multiple है जो की ठीक है 20 के multiple है ठीक multiple है तो इसको कैसे करेंगे हमें क्या करना है हमारे पास equation है 2 की power 3 into 3 की power 2 into 5 की power 1 ठीक है इसमें अच्छे हमें 20 को मल लेड़ा है तो 20 को मल लेड़ी के लिए क्या करना पड़ेगा 4 into 5 चाहिए हमे 4 कहां से निकलेगा यहां से निकलेगा तो 2 की power 2 यहां से निकलेगी और 5 की power 1 यहां से निकलेगी तो यह दो दुनी 4 ठीक है और 5, 4, 5, 20 होगा 20 बहार ने लिए हमने यहां क्या बचा, यहां बचा 2 की power 1 यहां क्या बचा 3 की power 2 और ये पूरा-पूरा हमने कुमन ले लिए, ठीक है, ये 20 है, 20 इंटू में ये है X, ठीक है, ये है X, एक्स की value निकाल लेते हैं, तो 20 के multiple निकल जाएगे, तो ये 1 है तो यहाँ 2 लिखो, ये 2 है तो यहाँ 3 लिखो, और 3 दूरी 6, तो इस संख्या के अंदर 20 के multiple कितने निकल देखेंगे, ये हम निकाल के देख लेते हैं, देखूं, 20 बीदूनी, 40 बीतिया, 60, अरे यार, क्ये लिख रहा है था, चाले, बीतिया, 60, बीचोक, 80, और आ, 80 याता निया, बीचोक, 80, बीपन, 100, बीच्छेंगे 120, एक्सो बीच, 140, एक्सो स्याट, एक्सो स्याट, 114, 180, एक्सो स्याट, ठीक है, कितने होगे, 1, 2, 3, 4, 5, और एक ये 304, खुदी, जो 20 का मल्टिपल है, देखो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, हमारे कितने निकल के आए ते, 6, और 20 के मल्टिपल भी, इसमें कितने निकल के आए इसके फैक्टरों में से इह निकल के आए, देखो 20-20 का फैक तो एक चुमय को मिल सकता है कि रहे चुम के लिए हमे दो कूमन ले लिए ट्रह इस थैज इंद्स आड़ करा है मैं एक्जाम्पल कम ले रहा हूं पर कंसेप्ट एक भी बाकी नहीं बचा तो याद रखें जो भी एक भी क्यूशन करवा रहा हूं उसमें भी कंसेप्टों की भरमार है ठीक है तो उसको ध्यान से देखें आप ठीक तो नेक्ट लेके चलते हैं अच्छा सम ओफ एक्टर ठीक इसी के अंदर है मतलब गुणन खंड में है अभी तो क्या करवाया था हमने नंबर ओफ फैक्टर करवाया थे अब है सम ओफ फैक्टर सम ओफ फैक्टर क्या होता है देखो बताता हूं बारा है बारा का क्या कि हमने दो की पावर दो इंटू में तीन की पावर एक ठीक है यह है हमारे इसकी गुणन खंड ठीक अब इनको खोल लेते हैं तो इसको खोल लेंगे तो क्या निकल के आएगा इसमें क्या है तीन की पावर जीरो है इसमें ठीक है दो की पावर एक है दो की पावर दो है ठीक है इसमें क्या है तीन की पावर जीरो पलस में तीन की पावर एक ठीक है यह होता है इनके अंदर ठीक है गुणन खंड के अंदर क्या क्या होता है दो की पावर एक दो की भीत में वह समझा देटा हो अपको गुलन खंड इस निकल के आखा एक से मिल्टिप्लाई हो गां ठीक है फिर यह इस से मिल्टिप्लाई होगा ठीक है यह से मिल्टิप्लाई हो गां फिर ये इससे मल्टिप्लाई होगा और ये ही इससे मल्टिप्लाई होगा मतलब कि जीरो की पावर जीरो दो की पावर जीरो तीन की पावर जीरो ये एक तो गुननखंड होगा एक एक करके ठीक है दूसरा गुननखंड क्या होगा एक दो की पावर जीरो तीन की पावर एक ठ एसे ऐसे करते पूरा लिखते चले जाएंगे, यह होंगे इनके गुननखंड, गुननखंड होंगे और फिर इनको जोड़ना है, ठीक है? तो यह पूछ रहा है कि sum of factor कैसे निकलेगा, ठीक है? तो sum of factor निकालने के लिए हमें करना क्या है? हमें इतना सा करना है कि ये लिखने के बाद याद रहे 0 जरूर लें ठीक है तो इसको इसकी value होगी 1 इसकी होगी 2 इसकी होगी 4 ठीक है इनको जोड़ दें इनकी value होगी 1 और इसकी value होगी 3 ठीक है 7 और यहां क्या निकल गया? 4, 7, 28 ये होगा नमबर of factor ठीक है मतलब sum of factor हो गया यह ठीक है sum of factor क्या होगा यह होगा ठीक और और पूछ लेता तो और पूछ लेता तो यह समवारी लाइन हम पूरी अटा देते और यह यह और पूछ लेता तो ठीक है तो चार हो जाता है इसका sum मतलब और और नंबरों का sum of factor ठीक है विशम का sum of factor ठीक है sum of odd factor ठीक है यह लिख लेंगे ठीक है लिख लो इसको कि sum of odd factor ऐसे निकलेगा ठीक है और बाग की बाचे वह इवन फैक्टर हो जाएंगे ऐसे यह हमें पिछली क्या क्या था मैंने यह था ना हमारे पास बाराव 12 क्या थे 2 की पावर 2 into 3 की पावर 1 यहां से ही यदि हमें यह पूछ लेता कि सम संख्याओं का निकाल के दिखाओ यह वारा ठीक है कि सम संख्याओं का निकाल के दिखाओ तो हमें क्या करना है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा उसके लिए सबसे अच्छे वह बात हैं कि यह जो जीरो है ना कि इसको अटा दो क्योंकि यह जोड़ने से हमारा इनका जोड़ कितना बनता है साथ जब इसको अटा देंगे तो हमारा जोड़ कितना बनेगा यह यह रखो पूरा यह इससे कितना बन रहा है तो च्यारचिंगे और फिर आशे कर लेना टोटल आये था था twenty और विसम का घटा देना च्यार आये था विसम का तो सम का कितना बज जाएगा 24 थीग है तो ऐसे हम यह सम नम्रों का भी निकाल जाकते हैं समसंख्या का ठीक है एक एवन के लिए ठीक है इवन के लिए है ये नमबर फैक्ट ठीक है और इसमें यदि ये पूछ ले कि ये टोपी करता हूं कि आवरेज ओफ नमर फैक्टर न आवरेज ओफ दी आल फैक्टर ठीक है आवरेज ओफ दी आल फैक्टर एवरेज पूछ ले ओसत फैक्टरों की ओसत बताओ तो इसके लिए क्या आएगा इसके लिए आएगा सम ओफ ओफ ओल फैक्टर और बटे में जो टोटल नमर फैक्टर है सम ओफ ओल फैक्टर सम ओफ ओल फैक्टर और टोटल नमर फैक्टर तो इसको वह बारा वाड़ा लेके चलते हैं ठीक है बारा वाड़ा में सम ओफ ओल फैक्टर कितना आया था 28 और टोटल नमर फैक्टर कितना होता है इसका total number of factor कितना होता है तो 28 बटे में 6 यह इसका आंसर हो जाएगा 28 बटे में 6 इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा यह याद रखना यह formula लिख लो और यहीं इसके उपर क्युस्टन करवा देंगे हम बाद में ठीक है अच्छी अच्छी बाते करवाते हैं अभी हम इस पर क्युस्टन आएंगे देख लो कि दो और तीन इसका जब स्केर करते हैं तो एक नमबर की मतलब एक अंक की वो क्या नाम है संख्या बन देते हैं ठीक है एक अंक की संख्या यह देते हैं, यह दो नंबर हैं, जो प्राइम नंबर हैं, ठीक है, जो एक अंक की संख्या देते हैं, ठीक है, यह प्राइम नंबर हैं, अब आज जी संख्या हैं, जो एक अंक की ही, इनका इसकेर जो है, वो एक अंक का ही आएगा, ठीक है, इनका वर्ग जो है वो एक अंक का ही आएगा ठीक है और दूसरे नंबर पह है पांच और साथ कि यह दो ही संख्या ऐसी है जो अभज्य है और इनके दो दो अंकों की संख्याइं देते हैं वर्ग करने पर ठीक है इनका इसकेर करने पर दो अंकों की संख्या यह देते हैं और तीसरे नंबर की बात क्या आएगी याद रखना काम आएगा अभी क्यूंसर्ण करोंगों इस पर ठीक 11 13 14 17 17 19 21 21 21 21 ठीक इसका होता है 121 इसका होता है 169 है ऐसे चलते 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 इसका होता है 900 कि 961 यह सभी संख्याएं ऐसी हैं जो तीन अंकों की संख्याएं देती है 11 से लेकर 17 तक यह सभी संख्याएं कैसे होती है जो तीन अंकों की संख्याएं देती है ठीक है यह तीन अंकों की संख्या देती इसके उपर जो बेश क्युस्टन है वह मैं आभी करवा हूँगा यह SSC ने और कई एग्जामों ने पूछे हुए है कैसे क्युस्टन आते हैं वह आपको मैं समझाता हूँ यह ऐसे प्राइम नंबर है जिनका वर्ग करने पर एक अंकों की संख्या आती है यह ऐसे प्राइम नंबर है जिनका वर्ग करने पर तीन अंकों की संख्या आती है ठीक है इसके उपर बेश क्युस्टन है हमारे पास देखो ठीक है और एक बात और बताते है तो इस क्युस्ट साथ ले लो ठीक पांच भी है यह है इनका जब फैक्टर करेंगे तो इसका एक और दो आएगा इसका एक और पांच आएगा इसके एक और साथ आएगा याद रखें जब इनका वरग करेंगे इनका वरग करेंगे तो यह आएक वरग इसका चार इसका पच्चिस और इसका उन तो इनका वर्ग करेंगे तो इनके factor के आएंगे इनके factor ऐंगे 126 आएंगे jeśli पांच और 25 इसका आएगा एक सात और उनेंचाज़ तो याद रहे याद रहे कि प्राइम नंबर का जब फैक्टर करेंगे तो वो सिरफ दो अंकों में आएगा मतलब दो ही फैक्टर मनेंगे उसके और इनका जब स्केर करेंगे तो यह तीन अंकों में निकल के आएगा कhesia कि इस संख्या के शिरफ तीनी फैक्टर हो तो गारन्टिट उसंख्य प्राइम नंबर होगी underestimate कर दो कर दो कर लिए होगा इसको खतम करेंगे जल्दी से जल्दी एक गंटा की नामन्स आएगा देखो देखो दो अंकों की कितनी संख्या है जिसके वरग तीन गुणन खंड है जिनके वरग तीन गुणन खंड है दो अंकों की कितनी संख्या है जिनके वरग जिनके वरगों का जो है वो गुणन खंड तीन अंकों का बनता है तीन संख्या है जिनके जो वरग है उसका गुननखंड तीन ही गुननखंड बनते हैं तीन ही गुननखंड है दो अंको की संख्याए है तो बताया था हमने दो अंको की संख्याए इसके गुननखंड शिरफ तीन ही बनते हैं ठीक है 2 अंकों key summary 1 10 और इसका रखेंगе तो उनहीं कुछो कि संक्या है जिसका वर्भ करें कि उसके वर्ग उसकेтов वर्ग तीन को कई बंद्था Kin दो अंको कि कितनी संक्या है जिसके वरग और तीन的時候 तो निकल के आएगा एक पांच और पत्चिस ठीक है इसका निकल लगाएगा एक साथ और उनेंचाज ठीक है एक साथ और उनेंचाज कि करें करें कि देखो किसी संख्या का हम फैक्टर निकाल रहे हैं तो वो हमेश्या ही हमेश्या ही इवन फैक्टर निकल के आएगा तो इसका मतलब है वो इसकेर है ठीक है जैसे की मैं बताता हूँ आपको कि सोड़ा है हमारे पास ठीक है इसके फैक्टर करो एक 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 सोड़ा दो आठ तीन तो जाता नहीं चार चार ठीक है और यहां है हमारे पास बारा इसके फैक्टर करो एक बारा दो चै तीन च्यार ठीक होगया चार ती बारा होगया पोरा यह यह च्यार ही है तो इसको यहां तो इसके टोटल नमबर फैक्टर कितने निकलके आ है पांच और इस महाराज के कितने निकल गए छे तो हमें दिख रहा है कि यह एक है और यह एक नॉर्मल संक्या ठीक है यह स्कीर है यह नॉर्मल गार तो इसक्यर करने जो वर्ग है उसके ही विशम हो सक्ते हैं कटわか पर संख्या न कि घिए पॉर्टकसर इसके भृषच्वर कि सकते हैं ऑगो कि किसी वी संख्या के फैक्जर निकालो गे तो वह हमेशा इंगे यदि को यत bekommt वर्ग है उसका निकालेंगे तो वह हमेशा ही विसं निकालेंगे इतनी सा बहुत बोली है कि किसी विसंख्या का फैक्ट निकालेंगे तो समा आएगा एवन आएगा ठीक है और किसी वरग का फैक्ट निकालेंगे तो हमेशा ही विसंदेगा ठीक है वो हमेशा ही क्या देगा हमें विसंख्या देगा तो यह हमें देखना था ठीक है तो एक्यूसन है एक्सोस्याट से कम प्राकर्ति संख्याओं के कितने संख्याओं गुणनखंड विसम एक्सोस्याट से नीचे से कम कितने प्राकर्तिक संख्याओं है कितनी प्राकर्तिक संख्याओं है जिसके गुणनखंड विसम है जिनके गुणनखंड विसम है अभी अभी मैंने बता आया था कि इसकेर संख्या के ही गुननखंड विसम होते है अभी बताया था कि नहीं बताया तो इसका जब गुननखंड करेंगे तो एक मतलब ही चार है तो एक चार और बचा दो एक चार और दो यही गुननखंड होंगे इसका ठीक है एक चार और दो ठीक दो दो निचा ठीक है एक चार और दो तो ऐसे ही सभी संख्याओं के तीन तीन गुननखंड निकल गयाएंगे यह विसम निकल गयाएंगा ठीक है तीन के जरू निनी है पर विशम निकल के आएगा यह पक्का है तो एक से शुरू होगी और कहां तक जाएगी कि इसकी देखो यह सोडा है तो यह एक सुशाट से तो बहुत कम है यह अभी तो अभी करवाते हैं बात आपकी 12 की स्केर से फिर 13 की स्केर से 12 की स्केर कितनी होती ह 169 ठीक है तो 169 तो फालतू गई ठीक है 169 तो क्या गई फालतू गई 169 फालतू गई तो हमें यह चाहिए नहीं तो यह है मतलब आंस्वर के अंदर है तो हमारे पास 12 संख्या ऐसी है जिसके जो गुननखंड है वो विसम है हमारे पास कितनी संख्या है एक सुशाट से यह 1 है यहाँ 4 है यहां 9 है यहां 6 है यह 25 है । यह 36 है और प्रशाज से ऐसे करते प्रशें यह is 141 संख्याओन हुए जिन-के सभी के गुनन-खंड किया आएंगे? ध्यान रखना है कि विसम गुनन-खंड किन संख्याओं होते हैं? वो होते हैं एक वर्ग संग्यागे ठीक है यह लगे नहाँ एक लाँ mोड़ होते हैं ही वर्रशबब nuances नहाँ से जहाँ सेडमाः है झाल फ्थयाँ होते हैं यह नोट कर लिया हो कि नेक्स्क्ट क्वूशन करवा देथे अपको बड़ी आजां कि नेक्स्क्ट क्या है देखो विज्ट कि n को संग क्या है देखां अन स्ग्वार डों की पार 8 है इन 2 ऑक फिर की पावर 7 है इन 2 में पांच के पावर तीन है ठीक है बोल रहा है कितने गुणनखंड है जो अपने पूर्ण वर्ग है ठीक है कितने गुणनखंड है इस संख्या में कि पूर्ण वर्ग है कितने गुणनखंड है कि पूर्ण वर्ग है याद रखे पूर्ण वर्ग मतलब इसके रहे गए तो इसके जो निकाल लेए तो इसके लिए हमें क्या सबढ़ानी पड़ेगी कि सुथ्तर है इसका अट लिखो बढ़ा वाड़ा भी बता देंगे ठीक है पेले चोटा में देखो अगहिं कि हमें क्या करना इसमें इसी तिस करना है देखो इस क्यूशन में करना है कि जो आठ है वो बटे में पलस में एक ठीक है जो पावर है उसके बटे में दो करो पलस में वन करो ठीक है और फिर साथ के बटे में दो पलस में ठीक है फिर तीन के बटे में दो पलस में अब करना क्या है इसको काट दो चार और पलस मे 1-5 ठीक है इंटू में देखो पूरा काटना नहीं से निच्छे तक ले जाना 2-3 6 तीन पर 3 और 1-4 लिए लिए दो एकम 2-2 जो एक पर 1-2 ठीक है तो यह दो लिख लिए तो उनको गुणा करेंगे तो पांच उक Cloными और बीस विद्वुनी चाsin तो चारिस संक्या है जो पूर्णवर्ग है 40 कितने संख्य है 40 ऐसी संख्य है जो पूर्णवर्ग है कि अठो कि और दो कि पाउर और ना हाँ आठ तक है कि आज आए हैं तेन की बाहर जिरो तेन की बाउर एक तिंपार डो तिंपाँ तेन की बाहर जाएं ढ़लijo पाउच है तीन की बावर साथ पांच की बावर देखो इसमें से पूर्ण वारग कौन कौन सा हो सकता है ठीक है ये पून्वर निकलेंगे ठीक है क्या निकलेंगे पूरन में गुना करके यह यहीं एक है एक की गुना इससे होगी ये नौ है एक की गुना नो से होगी तो नहीं निखल mesma ऐगा तो इस वज़ेस हमने इस बिलिया है फूरा ठीक है यह भी लिया है तो यह कितने एक दो तीन च्यार पांच इंटुम यह कितने है दो तो यह कितने निकल के आए 40 तो हमने यह शोर्ट ट्रिक बनाई है और इससे मैथड यह है देखो यह है हमारे पास देखो यह यह कितना है 2 को चार लबर यह कि करका ने तो 14 इसमें दो कितनी बार निकलें मैं एक 2 और फिर दो लगा दू ठीक है तो यह भी स्केयर है यह करें तो इसको क्या करेंगा शोरा है शोरा बती बत्ती दो कि नोट कर लिया हो गाई तनी जल्दी दो कहाँ दे अगरे हो रोप कोर नोट करो प्रोड़क्ट मतलब प्रोड़क्ट ओफ फैक्टर ठीक है प्रोड़क्ट निकालना अब के बार मतलब गुणा निकालना इन गुणान खंडों का ही ठीक है गुणान खंडों का गुणान निकालना इसके लिए क्या करना पड़ेगा हमें इसके लिए करना पड़ेगा प्रोड़क्ट ओफ ओ क्या हमांरे पास वह संख्या है कि तु संख्या का उस संख्या का नंबर उफ एक्टर और हैं इस एसए उसिक्स होगा जैसे कि हमारे पास 20 को संख्या है विछ का फैक्टर निकलेगे तो शहें तो दो की पावर 2 इंटू 5 की पावर 1 ठीक है तो इसका नमबर ओफ एक्टर कितना निकलेगा 3 इंटू में 2 तो नमबर ओफ एक्टर कितना निकलेगा 6 अब प्रोडेक्ट ओफ एक्टर कितना निकलेगा 20 की पावर 6 की बटे में 2 तो इतने से कटेगा तो 3 पर कटेगा यह ठी तो 20 की पावर हमारे पास कितनी आ जाएगी तीन 20 की पावर तीन का मतलग क्या होता है 8 और 3 बार 0 ठीक है 80 जी ओप्रदी संफ सब्सक्रार करें नुम्स दकाल जिसको सब्सक्राइधर करो उसको क्या रिञाशा हेत्र of factor आज ये टोपिक कहतम हो गया वे मोज होगी sum of reciprocal of factor sum of reciprocal of factor जल्दी लिखो देखो नोट कर लिया होगा sum of reciprocal of factor मतलब की है कि गुणन खंड के योग का उल्टा मतलब उल्टा reciprocal of factor मतलब sum of reciprocal of factor ठीक है मतलब उल्टा गुणन कर दें उसको उल्टा कर दें वन भाई में कर दें तो उसका जो जोड है वो कितना आएगा जैसे कि हमारे पास है 50 ठीक है ठीक तो इसका पहले तो फार्मोला जान लेते हैं तो इसको फार्मोला क्या आएगा फार्मोला होगा इसका क्या था भाई यह है तो टोटल नंबर ओफ्ट्र सम ओफ ओल्ट्र सम ओफ ओल फैक्टर बटे में नंबर ओफ फैक्टर की कितने नंबर है मतलब नंबर ओफ फैक्टर नहीं वो जो नंबर है वो कितना है ठीक है तो यह इसका वो होगा देखो इसको तोड़ते है 22 इंटो में 2 5 की पावर तो इंटो में 2 की पावर एगा ठीक है यह तोटी है अरे तोड़ना क्यों था इसको सम ओफ फैक्टर अरे चाहिए तोड़ना पड़े गई ठीक है यह निकालना था ठीक तो इसका सम फैक्टर निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा हमें करना पड़ेगा इसको sum of factor निकालना है तो पता था हमें पहले तो प्राइम फैक्टर में तोड़ो और फिर जितनी पावर है उसको ठीक है यह कितना बनेगा तեղों टीक तो हमारे में में इसका एंसर क्या यहां रहें गा- तो 65- Il y Terrano ये इससे इसका ऐंसर होगा यह गिएी क्यूषन का अंसर के ऐन पर एक मी ऐन यह तो यह किस्थ नौर बच यह पेंस मे लिखनाया तुम सब्सक्राइन कर तो तो अभाज्य कुणन खंड तिक अभाज्य कुणन का ओत्ते है देखा। आबाजी गुर्चन्ड क्या होता है दैसे हमारे पास है देखूं आट है एक इंटू मतलن एक है इसका आजी गुनंगन निकालते से पहले एक है do hai एक दुर ि्यूर निकालते प्रयों यह तो इसका अबाजी गुनंगन क्या आएगा यह आएगा ऊच्छेप और बाक्का तो इसको कैसे लिख सकते हैं तो सिरफ अबाज जी गुनन घंड कितना निकल के आए एक निकल के आए ठीक है दो की पावर तीन है पर हमारा अबाज जी गुनन घंड कितना है शिरफ एक है बट अभी आपको एक क्यूशन करवाते हैं जो SSC ने पूछा है और उसका अंस्वर अलग है अब SSC की माननी पड़ेगी अब इसमें देखो ये पूरा लिखने तो दुबार से मैं है थोड़ी दे रोड चल जाएगी कोई बात नहीं आठ है इसके एक दो च्यार और आठ ये है काईदे से इसमें अभाजे संख्या कितनी आई है सिरफ दो आई है सिरफ दो आई है ठीक है काईदे से ये आई है इसके अलावा सब भाजे संख्या है बट हमें क्या करना है दोक की पावर तीन करनी है और इस क्यूशन कांसर क्या देना है तीन देना है कि दो तीन बार आया है तो तीन इस में अबाज्य गुननखंड होंगे याद रहे ऐसे सी ने ऐसे क्यूशन पूछा है देखो अब मैं दिखाता हूँ क्यूशन कौन सा है ठीक है अबाज्य गुननखंड है ठीक कि संख्या क्यूशन है हमारे पास 30 की पाऊर 16 इंटू में 16 की पाऊर 18 इंटू में 20 की पाऊर 21 बोल रहा है कि अबाज्य गुननखंड बताओ तो हमें अबाज्य गुननखंड निकालने के लिए पहली बात तो वोई पैटर्न बनाना पड़ेगा तो इसको क्या करेंगे तो की Power 16 एंटू में 3 की Power 16 ये कितना हो गवा है दो यह 112, और इस कितना हुआ था कि यह पा CC 2012, तो पांच की पावर 21 और दो की पावर बैयारीस और यह तो वह यह तो इसमें निकल के दो की पावर 130 ठीक ठीक है दो की पावर 130 और और तेन की पावर कितनी है छोडा सोडा यह पावर सोडा प्लस میں 5 की पावर 37 ठीक है 37 अठीक है यह निकल कि Core अबार दो एक Strategy सैंगहे है कितनी कायदे से एक बाद 15 और तीन और एक बार पाँन इसके अभाज संक्याय यूज नहीं हुई है इनके गुणाई बाद-बाद में यूज हुआ होगा तो हमारे हिसाब से या काइदे से जो असली है वो है दो तीन और पांच ये सिरफ तीन इसंक्याय है जो कि योज ही है इस क्यूशन में पर इसका आंसर क्या है इसका आंसर है इसको लो 130 पलस में 16 पलस में 37 टोटल कितना आएगा इसका टोटल आएगा 7 अचाहें 12 13 इसको तिरासी इसमें अभाज्य गुन अनखंड है ठीक है 113 इसमें अभाज्य गुन अनखंड है पर यह है वो कि 183 नंबर ओफ अभाज्य गुन अनखंड के मतल्ले इनके तो 130 बार यह यह शोड़ा बार यह पांच बार तो उस जो अभाज्य गुन अनखंड है उसने यह क्यूस्टन को एंड यह में आ चुका है इसने इनको ही बार-बार यूज करवा के पूछ लिया कि अभाज्य गुन अनखंड होगी तो यह अमारी अभाज्य गुन अनखंड होगी याद रहे कि टोटल नंबर ओफ एक्टर पूछने ह होगते तो हमें इसमें एकफालतू करना पड़ता है इसमें एकफालतू इसमें एकफालतू और फिर्म को गुना करते हैं ठीक है वो तो आता तोटल नंबर फैक्टर यह अभाज्य गुनन खंड बतलब जो पावर है सेम उसको जोड़के लिख दो अभाज्य गुन करेंगे ठीक है इससे रिलेटिर जितने भी क्यूशन आपके पास हैं कैसे भी करके उनको सोल करो हमसे पूछो अपने दोस्तों से पूछो या आपके कोई सार हो पास उनसे पूछो और हमसे कॉंटक्ट हो तो अच्छी बात है और नीचे जाके टेलिगराम गुरूप को जोइ करो उससे हमारे पास क्यूशन बेज सकते हो ठीक है और आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं इस वीडियो को जादा से जादा से शेयर करो अपने दोस्तों के पास ठीक और चैनल को नए है तो सब्सक्राइब कर देना और पुराने है और सब्सक्राइब नहीं किया तो भ जल्दी से जल्दी ठीक है और चलो यहीं क्लास को खतम करते हैं जैहीं जैवाल थन्यवाद